अगर वो सलामत है, तो वो तुमारे सब क्यों नहीं आए? जब इलते जा करके उसे ले जा रहे थे तो वो तुम्हारा भाई था और चौड़ी की बात है तो मेरी बेटे ने चौड़ी किया है अफसोस।। तुम लोग कितने घटिया और पलीद हो जो अपने ही भाई पर चौड़ी का लखा रहा है वो। लेकिन बाबा हम सच कह रहे हैं हाफले के तमाम अफराद ही उसकी चोरी के शाहिद है मस्रू कामाल बिन्यामीन के सामान में से निकला था ये जूट है बिन्यामीन चोर नहीं है ये घटिया इल्जाम बिन्यामीन पर लगाया जा रहा है अगर हमने खुद अपनी आँखों से ना देखा होता तो कभी यकीन ना करते लेकिन अफसोस तो ये है कि ये सच है नहीं नहीं शायद आप उक ना जानते हो लेकिन उसके भाई जानते है कि बिन्यामीन चोर रही है बिन्यामीन को मैंने पाला है वो कभी चोरी नहीं कर सकता लाई का क्या हुआ उसने क्या चुराया था जो उससे अपने साथ नहीं लाई उसमें सामना करने की हिमत ना थी उस ते कहा कि मैं बिन्यामीन के बगिर किनान वापिस नहीं जाओंगा वो मजबूरें वही मिस्र में रुख गया ये सब तुम्हारे जहन की इखतरा है ये तमाम बातें तुम लोगों की अपनी खुद साखता है तुम लोग जो कुछ भी बिन्यामीन के मुताले के रहे हैं वो सब छूट है खकीकत क्या है ये तो खुदा ही जानता है लेकिन बजाहिर जो हमने देखा वो यही है कि अजीजे मिसर का मसरुका तलाई जाम बिन्यामीन के सामान से बरामद हुआ था दुम लाने के लिए तुम लोग बिन्यामीन को अपने हमरा ले जाने पर कितने बसे थे कितने वादे किये थे वादावफा ऐसे किया जाता है मैं तुम लोगों के शर से कैसे चुटकारा पाओं कैसे वाह सरता है मेरे खुदा मेरा बिन्यामीन मेरा लावी मेरे बच्चो क्यों तुमने अपने बूरे बाफ को तना चोड़ दिया तुम्हारी जुटाई के दर्द मैं कैसे परदाश्ट करूंगा देखो तुम्हारी जुटाई से मेरे सीरे में दर्द गिरे लगा और आखे खूम के अस्गर उने लगी है है यह तो किस पर गर्या करें? भी तो किस पर ना करें? मृरी भाल बचिवी आमीन ना बख्चा एल भापन वाँ वाँ आए बसकिचिए बाबाँ आमीन, आमीन, मेरा लाफिए बख्चिए जर पुंचिए वाँ आमीन नहीं होगा? आमको खुदा के वास्ता ले सking जले ही आमकी बिनाही कमसहा है और लूह आपी कहीं बाबा, बाबा सुर्फेकपा पसकते बाधा रजत्जाए एपाधा के पाधा यूसूर मेरियूसुफ अबाह कनान जब जब तुम मेरे खहलों के उफख मनमदार होते हो तुम मेरे तारीफ जिन्दगी को और मेरे दिल के अबसुर्दा खाले को रोशन कर देते हो तुम्हारी जुदाई का जागुदास गम क्या कम था जब उसमें बिल्यामीन और लावी की जुदाई के गम कभी साफा हो गया है इन लोग ने मेरे सीने में आग लगाती है मेरे जिन्दगी की तीरगी में मजीद साफा कर दिया है अचाने पिदर क्या तुम भी मेरी तरह तरते फिर आग में तड़ब रहे हो आया थुपी रातों को तनहाई में सरखाक पर लगकर उसे अपने आस्मों से तर करते हो बरसों से गमों ने इस घर में अपना देरा जमाया हुआ है लगता है ये गम अब खत्म होने वाले नहीं हमें क्या मालूम था कि ऐसा हो जाएगा तुमने तो कहा था कि अजीजे मिसर बड़े रहम दिल और द्यालू हैं तो फिर अब क्या हुआ नहीं मालूम सब कुछ ठीक चल रहा था हम गंदुम लादकर किनान के लिए निकल ही रहे थे ये बिन्यामिन की चोरी ने सारा मामला खराब कर दिया बिन्यामिन चोर नहीं है ये सब जानते हैं मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा मां क्या हमारे चच्चा सच के रहें क्या हमारे बाबा ने चोरी की है वो चोर नहीं है नहीं मालूम उनके साथ इन लोगों ने क्या किया है जो अपने जूर्म पर परदार डालने के लिए अब उन पर इस तरह ताम्मत लगा रहे हैं लेकिन सभी ने देखा था के जाम बाबा के सामान से ही वरामद हुआ था ये लोग घलत बयानी कर रहे हैं इन लोगों को उनके सामान से सिर्फ एक तलाई जाम ही तो मिला है क्या मालूम ये जाम कुछ हिरों ने ही उनके सामान में रख दिया हो अगर सबने अपनी आँखों से भी तुम्हारे बाप को चोरी करते देखा हो ना तब भी यकीन मत करना तुम्हारे बाबा चोर हो सकते हैं इन लोगों की खैर नहीं अगर मेरे बाबा पर किसी भी किसिम की कोई आँच आई तो देग लेना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा बिन्यामिन चोर नहीं गलत बात मत करो सारे किनानी बिन्यामिन पर एतमाद करते हैं अगर वो चोर नहीं है तो फिर क्या है मुझे बताओ मेरे सामान से क्यों मसरू का माल बरामद नहीं हुआ वो और उसका भाई दोनों ही चोर है उन्होंने हमसे हमारा बाब चुराया है हम सानों बाबा को पाने की आर्जु में जलते रहे उन्होंने फुपी फायका का कमर बंद चुराया उन्होंने ही अजीजे मिसर का तलाई जाम चुराया वो दोनों ही चोर हैं बाबा क्या आप वाकर हमारे चाचा बेन यामिन को चोड़ समझते हैं क्या भात है मैं आपकी लिए खाना लाई हो बाबा मुझे भूक नहीं है चली जाओ जब तक दर्वाज़ा नहीं खोलेंगे मैं नहीं जाओंगे अभी मुझे खाइश नहीं मेरे चान बुझे भूक नहीं है हिलतेजा करती हुँ बाबा दर्वाज़ा खुल ये मेरे खुदा बाबा आपकी आंके ये क्या हो गिया आपने यप्रे साथ क्या कर लिया बाबा आपकी आंके सुफैद हो गई है आपकी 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 क्या हो अगदीना क्या हो गया यह चीखने की अवास कहाँ से आई थी यूसुफ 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 मेरे मैं जी क्या हुआ वाब यह आपने क्या कर डाला कहा था आपके लिए रोना ठीक नहीं है सालों से रो रो कर खुद को भी अजियत दे रहे हैं और हम को भी बस कीज़े बाबा, खुदा के लिए बस कीज़े मुझे तुम लोगी उपदर्दी के सुपरत नहीं जाओ मुझे तना छोड़ दो हम आपकी मदद करना चाहते हैं बाबा मुझे तुम्हारी मदद नहीं चाहिए बस चले जाओ चले जाओ मुझे केलग छोड़ दो रभी ना तुम्हारी आसुम यकीन है और ना ही तुम्हारी हमदर्दियों पर बाबा सुने तो सही, बाबा हमारी बास सुनो मैंने तुम लोगों से कहा था कि आगर विनियमीन को कुछ हुआ तुम्हे बाबा जाओ कुछ हुआ जाओ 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 बाबा इस ते जाग करते हैं थाज़िए जाज़ीए बाबा अवसुस आड़ु साधी मेरा यूसुफ मेरा बिनियमीन, मेरा यूसुफ हाए हाए मेरा लावी क्या हो गया है बाबा की आखे सुफेद हो गई सुफेद अब तो वो बिल्कुल भी नहीं देख पा रहे हैं कर जब से हम लोग आए हैं वो मुसलसल रो गए हैं एक लम्हे को भी करार नहीं आया हमें कुछ तो करो वो खुद को हलाक कर डालेंगे मैंने आज ते कुने इतना रचिदा नहीं देखा कोई फायदा नहीं लेकिन क्या करें कुछ तो करना होगा अज़ा वो मेरे गुभशता कब आओगे कब आओगे कब आओगे कब आओगे बस कीजिए बाबा मत रोए इतना आपके गिरिया ने पूरे किनान पर सोग तारी कर दिया बाबा एक बाहर तुम्हार देख लेए आखिर कब तक रोएंगे लगता है यह दर्वादा को लिए बाबा आखिर तुम उसे क्या चाहते हो बाबा आखिर तुम उसे क्या चाहते हो बाबा आखिर नबी खुदा आपकी आखिर यहुदा तुम लोगरी में यूसुफ को उसे चीन लिया मेरे बिन यामीर को उसे चीन लिया अब मुझे रोने से भी रोक रहे हो आखिर क्या चा मैं इसी एक इनाव से तुम लोगों से दूर हो जाओं गोशन अशिनी अख्यार फिता के तनाई बे अपने गिर्या कर सको अब ये बिन मियामीन और लावी का एक और ताग मुझे दे दिया और फिर भी ये तलबा वक्त पुर रह जो कि मैं गिर्या ना करू चाहते हो कि मैं अपने प्यारों के इनार उफर यार ना करू तिर पीज़ा छोड़ दू आखर तुम लग चाहते क्या हो आखर इसे पीज़ा छोड़ क्यू नहीं ने है है अब्होस तसल्ण कर चाहता है और नहीं तुमारी आवास सुना चाहता ओंवभ मैं यूसीफ के साफंदभ दरना चाहता हो कि चाहताए जाओ चैने जाओ चिरे जाओंवा मैं तबिया सथरया कि एक मैं वहाट बजानी हैं मैं हमने वो데 मेरे युसूर तर्वारे नजर तुम हम Nationalihat मेरे तुम हमेशा अपने फरेश्टों के समासूं चेरे अच्छों किसी सूरत और उसी माशूमित के साथ तुम्हे इस सामने आ जाते हो तो मैं देखने के लिए मैं जायरी आगों का मौताच नहीं है तो हमेशे मेरे दिल में रहते हो कभी भी भुलाए नहीं जा सकते एक आश बर सो पहले हमने तौबा कर ली होती और तमाम हकीकत बता दी होती और इतने साल खुदकोर बाबा को रंज न दिया होता हमें जितना भी बुराबना कहा जाए और जितनी भी तहकेर की जाए वो कम है बड़ी मुश्किल से तो हम यूस्फ के वाके को भुला पा रहे थे कि अजीजे मिस्र ने बिन यामीन को रोग कर पुराने जखमों को ताजा कर दिया है मैं तो उनका नहाया सिपास गुजार हूँ वो बाइस बने ताके हमें अपने गुना की संगीनी का एसास हो तुम लोगों को याद है जब हमने यूस्फ को गतल करने का एरादा किया था तो तो हमने सोचा था कि गुना करने के बाद हम तौबा कर लेंगे लेकिन देखा तौबा करने कि तौबा करने की तौफिगी सद्प कर ली चाले साल होने को आये हैं लेकिन हम अबी तक तौबा नहीं कर पाए चाले साल जानता हूं गलती सरासर मेरी थी मैं समझाता कि तौबा करना आसान काम है दुरूद बर्या खूब नभी पैक आक फरिष्ट है वई खुशाब दीद देख रहे हैं आप मैं अपने यूस्फ के फिराग ने क्या ग्याना सहरा हूँ देख रहे हैं आप मेरी हालत क्या हो गई है यूस्फ को किसने पैदा किया और परवान चड़ाया है याप। तमाम जहानों के खालिक और परवर्दिकार खुदावन थे मुतालें बिजस यूस्फ तुम्हारी कितनी ओलाद हैं बेटी तीना को मिलाकर बारा ओलादें जिसके बारा जानशीन मौजूद हों वो सिर्फ एक फर्जन के फिराक में यूबे करार दुआ करता है यापूब उन में से कोई भी यूस्फ की चगा नहीं ले सकता यूस्फ बेमिसल है बेमिसाल सिर्फ खुदावंद यक्ता की जात है यूस्फ आइन खुदानुमा है उससे देखता था तो गोया जल्वा जमाल खुदा और मजहर तजल्य खालिक को देखता था मैं अपना आइन खुदानुमा गुन कर बेटा हूँ तमाम काइनात जल्वा जमाल खुदावंद और तजल्य खुदा का मजहर था अपने अत्राफ पर जरा निगड़ा था लेकिन तमाम मौझूदात हस्ती वली खुदा नहीं यूस्फ वली खुदा था मैं अपना वो आइन खुदानुमा करुम कर बेटाओ जो मुझे पर हके बिलायत रखता था तुम है कैसे पता चला कि यूस्फ तुम पर हके बिलायत रखता है क्योंकि उसने खुद में मुझे अपने आगे सच्टे की हालत में देखा था खुदावन बड़ा खयू है तुमारे पास तिरफ एक दिल है या और एक दिल में कभी दो महबदें नहीं समा सकती वाइ परवर्दिगार अगर यूसुफ के लिए मेरी बेताबी और बेकरारी हद से जादा बढ़ गई हो तू मैं तुझसे पाफी मामता हूँ तौबा करता हूँ मैं यूसुफ को जानशी ने खुदावन समझता था ना के उसका शरीक जाफूब जानते हो खुदा ने तुम्हारे जद्द इबराहिम को इसमाईल कब लोटाया था उस वक्त जब खुदावन ने एक फेर इसमाईल की जग़ा गुरुबानी के लिए बेचा नहीं उस वक्त जब इबराहिम अपने इसमाईल को खुदा की राह में कुरुबान कर देने पर आमादा हो गए थे तब खुदावन ने इसमाईल उहें लोटा दिया हाँ बिलकुल ऐसा आई है चुके मैंने अभी अपने दोनों इसमाईलों को खुरुबान नहीं किया है शायद इसी वज़ा से अब तक मुझे अपने युस्फ का दीदार नसीब नहीं हुआ है वाई मैं शर्मिंदा हूँ अहुद शर्मिंदा हूँ लेकिन खुदावन यक्ता की खसम कहता हूँ कि मैं अभी इसी वक्त से दोनों से दस्परदार होता हूँ और इन सब की जगा मेरे लिए सिर्फ खुदावन यक्ता ही काफी होगा हर सकती के बाद राहत है शायद ये दर्दो गम की इंतहा और राहत उ सुपून का आवाज होगा और शायद इक्तितामे हिज्रो फिराक और आवाज बिसल नस्दीक होगा मुझे ये मालू कैसे हो कि ऐसा ही होगा परवर्दिकार आज के बाद से मैं अपने तमाम तरगीले शिक्वे और शिकायात सिर्फ तुछ से ही करूँगा और तेरी ये बारगा में पेश करूँगा मेर ये तू यूसुफ तेरी बागार यूसुफ कुछ बिदी तेरी बागार यूसुफ कुछ बिदी मेरे माबूद, मेरे माबूद मैं सिर्फ तेरी इवादत करता हूँ और सिर्फ तुछ से ही मनतलब करता हूँ यूसुफ तेरी चमाल का आइना था आइना देखा करता था तके तुझे देख सकूँ वगरना खुद आइना तो काबल यतीद नहीं हुआ करता अगर यूसुफ को अजीज रखता हूँ तो मैं अज़ इस भी ताके इश्क का तज्रुबा कर सकूँ वगरना मेरे माशुख तो तू है मैं यूसुफ की मापत से अफू में इश्क का इतराख करते हुए यूसुफ से गुजर के तुझ तक तू जो माबूद्य अकीकी है पहुचता हूँ पर वर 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 यूसुफ तू तूस्तर पोचने का इग्रास्ता कोई आवाज क्यों नहीं आ रही बाबा खामोश हो गये है अब उनकी आओ बुका की आवाज नहीं आ रही पता नहीं मुझे डर है कहीं उन्हें कुछ हो ना के आओ दीना लिया जी बाबा कोई काम था अपने भाईयों को यहां बुलाओ मुझे उनसे सुरूरी काम है सब यहीं पर है बाबा आगों से क्या काम है मुझे कहीं बिठा दो मेरे साथ आए दादा जान बैट जाए बाबा बैट जाओ तुम्हारे सारे भाई मुझूद हैं अजी बाबास हम मौझूद हैं खूब गोर से सुनो और मेरे सवालों का जवाब दो जरह मुझे यह बताओ कि जब तुम लोग मिसर पहुंचे तो क्या वाक्या पेश आया आया यह तेया नहीं पाया था कि इत्यात के साथ जाओगी और खामोची के साथ वापस आओगी फिर आखिर कैसे पकड़े गए अजीजे मिसर ने सिपाही लगाए हुए थे जो हमारी ही तलाश में थे और बिलाखिर वो हमें पहचानी करी तुम लोगों से अजीजे मिसर का मिलने पर इतना मुसिर होना अखिर क्यों जब हम भाई वहाँ पहुचें तो वो नहायत महबानी और महबत और तवाज़ों से पेश आए बिल्कसुत वो बिन यामीन पर कुछ ज़्यादे ही मेरबान थे बाबा खाने के वक्ट भी हर कोई अपने मा जाए के साथ बैठा यानी अजीजे मिसर की खाईश थी और बिन यामीन अकेला रह गया तो अजीजे मिसर ने उसे अपने साथ बिठा लिया और साथ खाना तनावल किया वो आपस में काफी देर सरगोशिया करते रहे कभी हस्ते तो कभी रोने लगते थे अजीजे मिसर बिन यामीन के साथ हस और रो रहे थे नहीं सिर्फ बिन यामीन रो रहा था हमने उसे जब पूछा तो वो कहने लगा कि वो आपके फिराख में रो रहा है महस चंद रोस की जुदाई पर रोना वो भी रूबरू अजीजे मिसर ये बात समझ में नहीं आती सब कुछ ठीक जा रहा था बाबा और फिर अचानल बिन यामीन गिर्फ़तार हो गया मेरे लिए कलम दवात और चमड़े का एक टुकड़ा लेकर आओ ऐसा मैसूस होता है जैसे अजीजे मिसर के रोईयों में कोई रास पुशीदा है वो या तो यूसफ के मतालिक जानते है या फिर तुमारे भाई की तलाश में जरूर तुमारी कोई मदद कर सकते है जाओ और या तो अजीजे मिसर या फिर जिस से भी मुम्किन हो अपने भाई के बारे में तह्कीक करो मेसर में मेरे बच्चों कुछ नकुछ तो जरूर है अब वहाँ जाने की हमारी हिम्मत नहीं पड़ती और वहाँ जाकर कहीं भी तो क्या यह कहें के हमारे भाई के जुरिंदी से दर गुजर फर्माएं या यह कहें के एक बार फिर हमें कंदुम दे दे ये लिजी डदाजल ये लिजी दूआए मैं अजीजे मिसर की खिद्बत में एक खट लिखे देता हूँ तुम लोग ये ख़त भी ले जाओ और अपने भाई के बारे में भी पूछगच करूँ मैं तुम लोगों की बातों से चुकुछ समझा हूँ उसका समझना तुम लोगों के लिए मुश्किल है शमून बेटा शमून लिखो अस जानिब बंदे खुदा याकूब अजीजे मिसर युजारसीफ की खिद्मत में खुदावंदे सुभान ने हमेशा हम खानदान नबूवत और रसालत पर बनाए नाजल की और मुटलिफ आलाम और मसाइब के जरीए हमारी आजमाश ली है मेरे जद इबराहीम का आतिश नमरूत के जरीए इम्तिहान लिया और हमारे चचा इसमाईल जविल्ला को खुरुबान गाह तक ले आया ताकि उनको आसमाए इतने से उनकी भला क्या कीमत होगी क्या इसके इवेज वो हमें गंदुम दे देंगे कुछ ना होने से तो बहतर है वो हमें मुफ्क में तो गंदुम देने से रहे या तो हमारे पास दरहम और दिनार होने चाहिए या फिर कुई माल मवेशी और दरहम और दिनार है नहीं है हाँ कुछ ना कुछ तो इंतिजाम करना ही होगा हाँ कुछ खाले और थोड़ा बहुत उन्पड़ा है जो हमने बेचा नहीं है कहो किसी ने खरीदा नहीं ना के बेचा नहीं थोड़ा बहुत मैंने और मेरी भूमों नी मिलकर धागा भी बुना है शायद तुम लोगों के काम आ जाए इन सब के इवस्तों वो हमें गंदुम नहीं देंगे हमारे मालिकी कोई ख़दरों कीमत नहीं लेकिन कुई चहरा नहीं खुदा से कुछ बईद नहीं शायद अजीज इमिस्रा में गंदुम और बिन यामिन दोनों साथ ही दे दे हाँ वाँ क्या खुछ फेहमी है तुमारी लुट्व खुदा से नाउमीद मत हो यहुदा जल्दी करू खुदा ने के दाद खुदा ने के दाद खुदा ने के दाद हमारे दूआ कीजीगा बाबा दूआ कीजीगा हम खुछ कभी की साथ वापस लोटें यूस्फ के बारे में पूछ कर जरूर करना मेरा ये ख़त अजीज मिस्र तक पहुचा देना बिन्यामीन को लिए बगैर किरान वा पसमाताना खुदा तुमारा निके बाण खुदा निके दाहर खुदा तुमारा निके बाण दरूद खुदा वंद हो अजीज मिस्र युजार सीफ बुजर्ग पर दरूद खुदा वंद बर यूसुफ नभी दरूद बर बिनारूस है खुब औ महरबान कहा हो बिनारूस अजीज मिस्री के इनायत के जेरे सायर जिंदगी बसर कर रहा हूँ मैं आया हूँ ताके आपको जनाव फर्मारवा की या अतशी फावरी की इतला दे सकूँ फर्मारवा? जी यहाँ ताजुब है दरूद बर फर्मारवा मुक्तदर मेस्र दरूद बर नभी यह खुदा खुशामदीद खुशामदीद बानू क्या बात है युजार सीफ हकीम ने तो हमें बिलकुल ही भुला दिया यकीनन नई मसरुफियाते जनाब युजार सीफ को मश्हूल कर रखा है अगर हमें मालूम होता कि जनाब युजार सीफ को उनके बीवी बच्चे अपने गिर्द इतना मसरूफ रखेंगे कि वो हमसे गाफिल हो जाएंगे तो हम आपको रिष्टा या अस्दवाज में मुनसरिक होने की इजाज़त ही न देते लेकिन फिलाल तो उन्हें नई फिकरात ने गहरा हुआ है जनाब फर्मारवा तो गोया हमारा अंदाज़ा सही है नहीं बानुजूर मेरा मकसद वो हर्गिस नहीं अजीजे मिसर की नई परिशानिया उनके भाईयों से मतालिक हैं आपके भाई? जी हाँ, लुट्फ औ इनायात परवर्दिगार से बरसों बाद मुझे मेरे भाई मिले है ये तो बहुत अच्छी खबर है, फिर तो आपको मुबारक बात पेश करनी चाहिए आपके वालिदे बुजर्गमार याकूब नभी की क्या खबर है? अभी तक मुझे उनकी जियारत नसीब नहीं हुई है, लेकिन अपने भाईयों से दो बार मुलाकात कर चुका हूँ, वो लोग इस वक्त किनान गए हुए है आप उन सब को यहां मिसर क्यों नहीं बुला लेते? यहां आप उनकी रहाईश का बेहतरीन और मुनासिब इंतिजाम कर सकते है इरादा तो यही है, अलबता अगर अगर अजाज़त जनाब आखनातून हो तो यह तो बाएस ऐसाद फ्तिकार होगा कि जनाब याकूब नभी अपने मुबारक कदमों से हमारी इसर जमीन को इज़त बखशे मिसर के मालक को मुखतार आप हैं और अजासत हम से तलब कर रहे है जल्द अजल्द उन्हें मिसर बुलवा लीजिए हम तो समझे के शायद इश्क आसनात के साथ साथ इश्क जल्द जल्द खा की मसरूफियात में भी इजाफा होगी है जो आप हमें बुला बैठे फिलहाल तो वो राज और न्याज में मश्गूल हैं दूसरे माशुक के साथ और किसी तरफ मतوجہ नहीं होना चाहती वो बहुत गलत कर रही है युजार सीव खुदा से जुदा तो नहीं जल्द खा को यहां बुलाईए ताकि हम जान सकें के असल मामला क्या है अपने खांदान की रहाइश के लिए किस जगा के इंतिखाब किया एक खिता है बना में कुर्शन नजदीकी है मिनफीज के नील के नजदीक काजर खेज खिता हाँ ये जगा नहायत मुनासिब रहेगी मैं आपके इंतिखाब की दात देता हूँ बशर्थ ये के जणाबे युजार सिव अपने वालिद और भायों की मसरुषयात में गुम होकर हमें भूलना जाएं हमें आपकी दूरी बिलकुल बरदाश्ट नहीं हम पर ऐसा सित्म मत कीजिए का ये तो जणाबे फर्मारवा की मुहबत है आप तो बिलकुल परिश्टों की तरह हो गई है जुलेखा लगता है आपको पूरी इम्र इबादत में ही बसर करनी है पहले आप आमून की देवी थी तो आमून की परिस्टिश किया करती थी और अब जब से यक्ता परस्ट हुई है तो खुदा यक्ता की अबादत में रहती है हम चाहते हैं कि आज जुलेखा को एहल अर्श से हटा कर एहल फर्श का हम नशीन कर दें इसकी जरूरत नहीं जनाबे फर्मारवा मैं अभी तक दुनिया और इस वानी जिसम के हिसार से बाहर नहीं निकली हूँ आप हुक्म कीजिए कनीज हासिर है अगर ऐसा है तो फिर क्यों वर्श नशीनों के साथ तो राहो रसम बढ़ाई जा रही हैं लेकिन खाक नशीनों से गफलत परत रही हैं आप जिस खाकी की बात कर रही हैं वो खुद मस्जूद मलाइक है सुलेखा की गफलत से उनकी अजमत में कोई कमी नहीं आ सकती लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि ये गफलत अब तूर पकर आप जनाब युजार सीफ की हमसरी क्यों खुबूर नहीं करते हैं अच्छी बात है हम आपसे बाकाइदा तोर पर अजीजे मिस्ट जनाब युजार सीफ के लिए खौस्तवारी करते हैं अगर जनाब फर्मारवा और बानु हुजूर की इजाज़त हो तो बानु जलेखा को चंद रोज सोचने की महलत दी जाए सोचने की महलत तो है लेकिन रद करने की अजाज़त हर्किस नहीं हमें मस्बत जवाब चाहिए आप दोनों ही हमें नहायत अजीजी हम नहीं चाहते कि अब ये मिलाब ज्यादा हर सेल्ट इवाबे रहे जलेखा जा सकती है जलेखा जाए बिनिया मिल को तो गुलामी में लिया था लेकिन ये तो बहुत बहुत बेटरीन है और उम्दा लिबास में चरा रहा है झाल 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 झाल